नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel teaching vlog पर। आज करेंगे हम हिंदी पाठ योजना। चलिए शुरू करते हैं। पाठ योजना में सबसे पहले तिथि, फिर अध्यापक का नाम, कक्षा, विषय, समय की अवधि और टॉपिक। और आज का हमारा टॉपिक रहेगा समास। चलिए शुरू करते हैं। समास सामान्य उद्देश्य, इसके चार पॉइंट होंगे। पहला, विद्यार्थियों को हिंदी विषय में रुचि उत्पन्न करना, विद्यार्थियों की शब्दकोश में वृद्धि करना। तीसरा है, विद्यार्थियों में कल्पना व तर्क शक्ति की क्षमता उत्पन्न करना। चौथा है, विद्यार्थियों को शुद्ध लिखना व बोलना सिखाना। आगे है व्यवहारगत उद्देश्य, इसके तीन पॉइंट होंगे। पहला, विद्यार्थी समास के बारे में जान सकेंगे। दूसरा है, विद्यार्थी समास व उसके भेदों से अवगत हो जाएंगे। तीसरा, विद्यार्थी समास व उसके भेदों का अपने जीवन में प्रयोग करना सीख जाएंगे। और आगे आता है शिक्षण सहायक सामग्री, चाक, चाक बोर्ड, झाड़न, संकेतक आदि। अनुदेशात्मक सामग्री, समास के भेदों को दर्शाता हुआ एक चार्ट। आगे है अनुमानित अनुमानित पूर्व ज्ञान। छात्र अध्यापिका यह अनुमान लगाती है कि विद्यार्थी समास तथा उसके भेदों के बारे में सामान्य जानकारी रखते हैं। पूर्व ज्ञान परिकल्पना, छात्र अध्यापिका विद्यार्थी के पूर्व ज्ञान को नवीन ज्ञान से जोड़ने के लिए निम्न प्रश्न पूछेंगी। जैसे पहला प्रश्न होगा, राजा का महल कहने के स्थान पर राजमहल क्यों कहा जाता है? दूसरा होगा, जब दो या दो से अधिक संबंध रखने वाले शब्दों के मेल तथा सार्थक शब्द बनता है उसे क्या कहते हैं? आगे है उप विषय की घोषणा। छात्र अध्यापिका अंतिम प्रश्न पूछने के बाद यह घोषणा करती है कि आज हम समास तथा उसके भेदों का अध्ययन करेंगे। आगे है पूर्व ज्ञान परीक्षण। छात्र अध्यापिका विद्यार्थियों की सहायता से विषय सामग्री को प्रस्तुत करेंगी। पाठ में रुचि बनाए रखने के लिए मुख्य बिंदुओं को चाक बोर्ड पर लिखेंगी तथा साथ साथ अनुदेशात्मक की सामग्री की सहायता लेंगी। प्रश्नोत्तर व व्याख्या विधि का प्रयोग भी करेंगी। आगे आता है हमारा प्रस्तावना कौशल। इसके चार कॉलम होते हैं। पहला शिक्षण बिंदु, दूसरा छात्र अध्यापक क्रियाएं, तीसरा विद्यार्थी क्रियाएं और चौथा है चाक बोर्ड कार्य। शिक्षण बिंदु में सबसे पहले हम लिखेंगे समास। छात्र अध्यापक क्रिया में समास का शाब्दिक अर्थ संक्षिप्त होता है। जब दो या दो से अधिक परस्पर संबंध रखने वाले शब्दों के मेल से एक नया सार्थक शब्द बनाते हैं तब उसे विकार रहित मेल को समास कहते हैं। समास बनाने की प्रक्रिया में कारक चिन्हों का पर पर परस ग्रोया संयोजक चिन्हों का लोप हो जाता है, जैसे राजा का महल, राजमहल। विद्यार्थी क्रिया में विद्यार्थी ध्यानपूर्वक सुनते हैं। आगे हम एक चाक बोर्ड बनाएँगे। चाक बोर्ड पर लिखेंगे, जब दो या दो से अधिक परस्पर संबंध रखने वाले शब्दों के मेल से एक नया शब्द बनता है, वे वाक्यांश जो मूल शब्द, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण आदि के पहले जुड़ते हैं वे उपसर्ग उपसर्ग कहलाते हैं। आगे है संधि के भेद। हिंदी भाषा में समास के निम्नलिखित छह भेद होते हैं। पहला अव्यय भाव समास, दूसरा है तत्पुरुष समास, तीसरा है द्विगुण समास, चौथा है बहुव्रीहि समास, पांचवा है द्वंद्व समास, छठा है कर्मधारय समास। अव्ययी भाव समास। छात्र अध्यापक क्रिया, जिस समास में पहला पद प्रधान होता है तथा समस्त पद का अव्यय का काम करता है उसे अव्ययी भाव समास कहते हैं, जैसे आजन्म, जन्म से लेकर। विद्यार्थी क्रिया में ध्यानपूर्वक विद्यार्थी सुनते हैं। अध्यापक क्रिया, कोई एक उदाहरण बताओ। विद्यार्थी क्रिया, प्रतिफल यथाशक्ति। आगे शिक्षण बिंदु में लिखेंगे तत्पुरुष समास। अध्यापक क्रिया, जिस समास में बाद का अथवा उत्तर पद प्रधान तथा दोनों पदों के बीच कारक चिन्ह लुप्त हो जाता है उसे तत्पुरुष समास कहते हैं, जैसे यश प्राप्त, ग्रंथकार, शोकाकुल। अगला प्रश्न होगा, तत्पुरुष तत्पुरुष समास किसे कहते हैं? छात्र क्रिया में छात्र जवाब देंगे, जिस समास में बाद का पद प्रधान होता है। आगे हम श्यामपट्ट बनाएँगे, श्यामपट्ट पर लिखेंगे, जिस समस्त पद में कोई पद प्रधान नहीं होता है उसे बहुव्रीहि समास कहते हैं। आगे आता है द्विगु दिगु समास। दिगु समास। छात्र क्रिया अध्याप छात्र अध्यापक क्रिया, जिस कर्म धार्य समास का पहला पद संख्या बोधक हो उसे द्विगु समास कहते हैं, जैसे चवन्नी चार आने का समाहार।
श्यामपट्ट में हम पंसारी, त्रिभुवन, नवग्रह, चौराहा लिखेंगे। आगे आता बहुव्रीहि समास। छात्र अध्यापक क्रिया, जिस समस्त पद में कोई पद प्रधान नहीं होता, दोनों पद मिलकर तीसरे पद की ओर संकेत करते हैं, जैसे नीलकंठ, नीला है कंठ अर्थात शिव। अगला प्रश्न होगा, बहुव्रीहि समास के कोई दो उदाहरण दो। अध्यापक बच्चों से प्रश्न करेंगे। छात्र क्रिया में बच्चे नीलांबर चतुर्भुज। श्यामपट्ट पे हम हम श्यामपट्ट बनाएंगे और श्यामपट्ट पे लिखेंगे बहुव्रीहि समास और चतुरानन लंबोदर। आगे आता हमारा द्वंद्व समास। द्वंद्व का शाब्दिक अर्थ है जो युग्म का जोड़ा। इस समास में दो पद होते हैं, दोनों ही पदों की प्रधानता होती है, जैसे अन्न, जल, हानि, लाभ। आगे हम श्यामपट्ट बनाएंगे। श्यामपट्ट पर लिखेंगे, जिस समास में पहला पद प्रथम होता है उसे अतर्य भाव समास कहते हैं। आगे कर्मधारय समास। जिस समास में समस्त पद समान रूप से प्रधान हो उसे कर्मधारय समास कहते हैं, जैसे नील कमल, नीला कमल, महात्मा, महान आत्मा। आगे है कर्मधारय समास किसे कहते हैं? चंद्रमुख, चंद्रमा के मुख समान मुख। छात्र क्रिया में जहाँ समस्त पद के दोनों खड़ों में विशेषण, विशेष्य या उपमान उपमेय संबंध हो उसे कर्मधारय समास कहते हैं। श्यामपट्ट बनाएंगे, श्यामपट्ट पर लिखेंगे, जिस समास में समस्त पद समास रूप से प्रधान हो उसे कर्मधारय समास कहते हैं। आगे है पुनरावृत्ति। पुनरावृत्ति। छात्र अध्यापिका पाठ पूर्ण होने के बाद यह घोषणा करती है कि आज हमने समास तथा उसके भेदों के बारे में पढ़ा और समझा। मूल्यांकन। छात्र अध्यापिका विद्यार्थियों के अर्जित ज्ञान का मूल्यांकन करने के लिए निम्न प्रश्न पूछेंगी। पहला प्रश्न पूछेंगी, समास किसे कहते हैं? दूसरा, समास कितने भेद हैं, समास के कितने भेद हैं वह कौन कौन से हैं? तीसरा, बहुव्रीहि समास किसे कहते हैं? चौथा है, सभी समासों की उदाहरण सहित परिभाषा दीजिए। आगे बच्चों को गृह कार्य देंगे। गृह कार्य में बच्चों को समास तथा उसके भेदों के बारे में लिखकर व याद करके लाने को कहेंगे।
और सबसे अंत में आता है निरीक्षक टिप्पणी। धन्यवाद। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो लाइक और शेयर और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। आज की पाठ्य योजना में इतना ही। मिलते हैं एक नई पाठ्य योजना के साथ। जय हिंद।